कुंग्राइट्स यह बताने के लिए आये हो मैं यहां तुम्हारे लिए आया हो इतने दिरों के बाद तुम्हारा नाम और तुम कहां पर रहती हो मुझे कुछ पता नहीं था बहुत मुश्कल से यहां तक पहुचा लेकिन लेट हो गया अभी क्या करना चाहते हो शादी करना चाहता हो तुमसे इतना इजी नहीं है घर वाले इसके लिए राजी नहीं होंगे तो इसमें क्या है परिशे करवादो सबको राजी कर लूगा इस वीख में दीदी की सब को राजी कर लो फिर देखते हूँ चलो आओ यह हमारा व्रिंदावन कैसा है एक्षिली युनों सुर आफ एक्स्ट्रा कुछ मत बोलो बहुत अच्छा है बोलो ठीक है बहुत अच्छा है भेवकूफ कहींगे वह वहां ममी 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 यह लड़का कौन है फोटाग्रफर पर अल्रड़ी किसी को बुला लिया है न नहीं आएगा न क्या अरे हांटी वह आ नहीं पाया उसने मुझे फोन करके बदाए कि वह नहीं आपाएगा पर हमारी गाव में तो एइपोर्ट ही नहीं है है फिर मैंने एइपोर्ट से काप बुकिया एड्रस दिया और मैं यहां तक आ गया पड़ तुम रहोगे कहां मैं तो किसी भी होटल में रूट उपर ओपर कहा इसकी आई ये तो इसे कहीं से उठा कर लाई है इसको देखकर लगता नहीं है सच में उठाकर नहीं लाई है इसे अपने साथ लाई है डाड़ी ये टीवी सीरिल का प्यार मुझसे नहीं देखा जाता है मृंचे कहीं जाता है किया। पर इस लड़के को मैंने कहीं देखा है जाने दो वर नाइस नाइस वीट यू कार्टिक मेरे डारी मेरे बेस्ट फरेंड इसे पानी वाने प्लाई कर्या शरो सर्णों चलो जल्दी चलो मॉसी मॉसी क्या है फोटोग्रफर है फोटोग्रफर अजी सुनिये जल्दी आये आ रहा हूं फोटोग्रफर आया है जी जाने रहे हो अभी नहीं शादी में शादी में कर दो चलो मुझे भी आपसे मिलने कामन कर रहा है पर घरवालों को पता चलिया तो थोड़ा मुश्किल है पर हम मिल सकती है अजया सब्सक्राइब मैं बाग में बाथ करती हूँ रूं क्या है अनल फागल है चोड़ व्रॉ नं बाथ कर रहे हैं59 जब तक मैं ना बोलो आखे मत खोला तीक है अब आखे खोलो हालो बहते हुए पानी को अपने बस में कर लेने की चाहत एक भ्रहम है वक्त अपने हिसाप से चलता है और बहते हुए पानी को हम पकड़ नहीं सकते ये वक्त ही है जो हमारे दिल में बीते हुए पल को छोड़ कर चला जाता है और ऐसे ही बीते हुए पल समंदर की लहरों की तरह आप सोच रहे हैं कि शायद ये कहानी मेरे बारे में है, लेकिन सच तो ये है कि ये कहानी मेरे बारे में नहीं है, मेरे पिता जी के बारे में है। मेरे पिता जी में और एक दिन अचानक साथ समंदर पार इस देश में लाकर मुझे छोड़ दिया था और तब शुरू हुई थी मेरी कहानी में हाँ, कैटरिन, आपके डाड नीटिंग के बीच में अचानक बेहोश हो गए हम उन्हें लाइंग ओन अमेरिकन सेंटर ले जा रहे हैं सो उनके साथ वक्त बिताने के लिए मेरे पास बिलकुल टाइम नहीं था गुद मारिंग मिस्टे गूपीकृष्णा तो आप कैसा फील कर रहे हैं हमने आपकी रिपोर्ट्स देखी है और हमें पता चला है कि आपको माईलो अकलुकेनिया नाम की बीमारी है मैं आपसे ये नहीं कहूंगी कि ये बिमारी ठीक नहीं हो सकती फर मैं आपकी सिचुवेशन समच सकती हूँ पर मिस्टे गूपीकृष्णा आपको हिम्मत राखनी होगी मरने वाला हूं मैं मेरे बचने की अब कोई उमीद नहीं है मरने वाला हूं ये बात मुझे अब हर पल मार रही थी इतने दिनों तक मैंने अपनी मेहनत से जो पैसे नाम स्टेटस कमाए सब कुछ बेकार है अब जीने के लिए मुझे जो चाहिए क्या है वो में अच्छा सा म्यूजिक प्ले करती हूं हुआ हुआ है हुआ हुआ है हैं जयाओ रती हैं जयाओ हैं वहां। हूँ यह कहा ओना आ यह घा करें अ उतर लोए लोए लोए對了 गोपी चलो खेलते हैं नहीं अभी नहीं खेल सकता थोड़ी देल बाद राधिकार पत्र, CEO, Mr. Neel ये क्या चल रहा है डैड? अच्छा, शुक्रिया दोस्तों. बहुत-बहुत शुक्रिया. क्या है ये सब कुछ? क्योंकि मैं छुटियों पर जा रहा हूँ. ठीके, जाएए पर ये सब कुछ क्यों? क्योंकि किसी को तो ये सब देखना पड़ेगा ना? उसके लिए तुम्हे हूँ नदे? बिलकुल हूँ. पर मैं तुम्हे इससे भी कोई एक बड़ा टास्क देना चाहता हूँ. इससे बड़ा टास्क और क्या हो सकता है? इस ओलिडे में तुम मुझे ज्वाइन करने वाले हूँ. और अजया. और अजया. और इससे बड़ा हूँ. तुम मेरे साथ ओलिडे पर आरह हूँ. ये पक्का है. और कार्तिक मुझे एक चोटा सर रडाओट है. बिजनेस, बिजनेस, तुम हर समय ये बिजनेस की बात करते हो, ये बड़ी उनिवर्सिटी से पढ़ कर आये हो, पर बिजनेस का जो बेसिक प्राइमरी रूल है, वो शाय तुम भूल रहो, कार्थिक. And according to me, a perfect ideal businessman, बिलिज दिया no perfect lunches in the world. अगर तुमने कोई service दी है, या ली है, तो तुम्हें पैसे देने पड़ेंगे, है की नहीं, अब तुम्हारे केस को देखते हैं, तुम्हें इतना पढ़ाया, लिखाया, बढ़ा किया, और तुम्हें इन सब के लिए तयार किया, ये सब भी तो आखिर services है, लेकिन मुझे क्य मेला इन सब के लिए, sounds very selfish, but मैंने क्या decide किया है कि अपनी लाइफ के मुझे 30 दिन चाहिए, जो कुछ मैंने तुम्हारे लिकिया उस के इवज में, सिर्फ 30 दिन दे दो, तुम्हें अच्छा लगे, बुरा लगे, मेरे साथ चलना होगा, मेरी जर्नी में साथ देना होगा त जिर्स, मैं ये डाट को क्या होगया, सडनली है अरती लेलो क्या हुआ पंडित जी ऐसे क्यों देख रहें आप मुझे सड़नली इतनी भक्ति मुझे कहां से आगे यही सोच रहें ना आप यह भक्ति है या क्या है मुझे पता नहीं गौतमी की भगवान के प्रति कितनी भक्ति थी यह तो आप जानते ही अच्छी तरह से जरूर उसकी आत्मा कहीं आसपास ही होगी आप जिंदा थी तो उसके प्रति अपने प्यार का कभी जार नहीं कर पाया मैं इस तरह मुझे मंदिर में देखकर शायद उसकी आत्मा को कि चलो एक दम बेकार हो गई है मेरी जिंदगी जवान बेटा कोई काम नहीं करता एक पैसा नहीं कमाता है बाहर का कच्रा भी मुझे साफ करना पड़ता है जिन्दगी कच्रे जैसी होगी है क्या है मेरा घर साफ नहीं देख सकते आप लोग जो बीच में आके खड़े हो ग गणपती का चंदा मांगने आये हो देखो भाई फूरे गाव के लोग मुझे चंदा देंगे ना तो भी मेरी जिंदगी नहीं बदलने वाली और तुम लोग मुझसे चंदा मांगने आ गए चलो चलो निकलो यहां से शर्म नहीं आती इतना समय और पैसा नहीं है मेरे पास जो जाओ यहां से यह चंदा मांगन भी घंडा हो गयाहे ऐसे कप्ड़े बेंद कर जाये तो कोई भी चंदा देगा और तूय को निंगाव कुछ शीखज अरे क्वाओ क्य क्या है नहीं कर सकता है तो कम से कम बम्ना कर आब किया जगे है यह यहां कि मैं क्यों भॉस किया होटेल पहुंचकर बात करता हूं मैं यहां कर पचता रहा था सोचा पापा को समझा कर यहां से निकल जाओंगा बहुत देर उनका इंतसार किया पर वो तो आई नहीं फोन भी नॉट रीचिबल था वेट करने की ताकत नहीं थी तो मैंने यहां से निकल जाने का फैसला किया और जल्दबाजी में उन्हीं का ब रिवर में सियुसाइड करना चाहते हो हां हां क्या सोच रहे हो फिर है एक मिल्ट रुको हां रुकती हूं मैं यहां ख़ड़ा कुछ सोच रहा था तुमने आकर धक्का क्यों दिया क्या सोच रहे थे परस्टनल है तो मत बताईए पर कहते हैं कि दूसरों से दिल की बाद श से दिल हलका हो जाएगा अंकल जल्दी देर मत कीजिए मेरा एक जवान बेटा है और वो सारी जाइदा धड़ापकर घर से निकाल दिया क्या तुम मुझे बोलने दोगी देखो मुझे तुमसे प्रॉमिस चाहिए जब तक मैं अपनी बात पूरी न कर लूँ तब तक तुम बीच में बिलकुल नहीं बोलोगी थोड़ा मुश्किल है परो के ट्राइ करूंगी मैंने अपने बेटे को बेटे की तरह नहीं पाला है एक बिजनसमेन की तरह पाला है और वो आज तक सिर्फ प्रॉफित लॉज गिनते हुए ही बड़ा हुआ है प्यार अपना पंस नह लगाओ इन सब जैसी चीजों की उसके जिन्दगी में कोई जगह नहीं है और शायद मुम्किन भी नहीं है मेरी तरह वो रहे मैं ये चाहता था पर मेरी तरह अकेला हो जा मैं चाहता था जो जिन्दगी आज मैं उसे इस दुनिया में जीते हुए देख रहा हूं मैं उसे अपना पचीज साल पुराना परिवार देना चाहता था अब मैं उसे अपने उस पुराने परिवार तक कैसे लेकर के जाओं यही सोच रहा हूं हूं कॉं कॉम्प्लिकेटि पेटी, आरा हूं मैं भी. जाए, यहां एक्षास पास रेस्ट्रान है किया? यहां पर आप ऐसा कुछ नहीं है. यहां पर कहीं कार्ड इसत्वाल होता है? मुझे हैं कुछ नहीं होगा यह चोटी जगा है. भाई, लगता है कि भूग लगी है. यह औरे महरा में आपको मि और उसे जानता पए नहीं कि नहीं क्या सोच रहा हो पिस्सकी को बुलाने से पहले माघ को बताना तो चाहिए आढ़ exist बैठो जो बनाया है वही खिला सकती हूं खाओ शर्माना मत कहां तक पढ़े हो तुम लंदन स्कूल ऑफ एकनोमिक से स्कूल मेरे बेटे ने भी स्कूल में पढ़ाई छोड़ दी कोई नौकरी वगरा करते हो या नहीं या ऐसे गाव में घूमते पिरते रहते हो अच्छली डारी बिजनिस स्कूल सो अरे बापरे इंग्लिश इस गाव म खाओ खाओ मैं थाली उठाती हूं यह टिशूट पेपर नहीं है क्या शाहिद इस बैक में होगा है यह क्या है कि है कि अ कि कि अ कि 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 यह तुम्हारे पास कैसे आम दरसल यह मेरे पापा के बैग में था बेटा तुम्हारी पापा का नाम क्या है गोपी Democracy क्यूंते ही उस्त आुरत के चेहरे की हुशीन देखने लायक थी का सारी याद उसने मेरे साथ शेयर की मेरा कोई दोस्त नहीं है इसलिए मेरे पापा के बचपन के दोस्त को यू ढूणते हुए यहां तक आना मेरे लिए बहुत शौकिंग था मेरे पिता-जी जो भी काम करती थे उसके पीछी जरूर कोई न कोई वजह होती थी वो इतनी दूर यहां तक आये इसके पीछे भी कोई वजह सरूर होगी तो फिर ओ हो अच्छा समझ गई missing your son आ जाएगा अंकल आप उसे इतना मिस्स कर रहे हैं तो वह मिल जाएगा सच में एक लौता बेटा है ना अचानक मैं भी एक लौती हूं मेरी मम्मी पापा को भी इसी तरह तकलीप हो रही होगी ना रो मत बेटी सब ठीक हो जाएगा एक बार उन्हें फोन कॉल करके बात कर लोगी तो दिल हलका हो जाएगा अच्छा इतना इजी है क्या तो फिर आप क्यों इतना दुखी हो रहे थे हां हम सो इस पल को बिकार मत कीजिए हां पाटी करेंगे क्या हां बोली आप जीर्स आप जीनियस है आंकर तुम तो मुझे यहां पर लेकर आगई पर पता नहीं वो इस वक्त कहां पर होगा उसे इस तरह से छोड़कर आगया हूं पता नहीं मैं मेरे बारे में क्या सोचता होगा कहां होगा क्या कर रहा होगा देखते हैं व्यासे तुम क्या कह रही थी तो हो गई बैचारी कि मोबाल में सिग्नल ही नहीं है कैसे कॉन्टाट करो कि एक्स्क्यूज मी क्या मैं फोन कर सकता हूं बोर्ड नहीं देखे का प्रीपेर्ड है सो रुप्या दो आप फोन करो देखें बात समझने की कोशिश कीजिए कुछ अर्जेंट है तो ठीक है नोट दीजिए कर लीजिए मैं और मेरे पापा युएस में रहते हैं कुछ दिन पहले यहां आए और अब यहां पर ना तो फोन में सिग्नल है और ना ही एटियम में कैश है मेरे पास पैसे भी नहीं है अगर आपको ऐसा लगता है तो आप मेरी वाच ले लीजिए या फिर मेरा मोबाइल फोन रख लीजिए घड़ी मोबाइल से कौनों मतलब नहीं है वहीसा दो आप फोन करो देखें आपको बात में जितना चाहिए मैं आपको दे दूंगा प्लीज मुझे एक कॉल करने क्या हुआ गो थैंक्स है अंदर तो कोई फोन ही नहीं है तुम रहे पास है हां है निकालो कि सिगनल है क्या नहीं है अब अंदर जाओ कि सिगनल आया का हां आगया तो आप बात कर लो बात हुई आपकी नहीं बात नहीं हुई इंगी च्टा रहा है ओ दुबारा ट्रॉई कीजिए हां मैं बात में कर लूँगा आप से अपना फोन देंगे शाट एक मिनिट हलो मैडम हेलो रम्या मैं अंजुली कहां है तो यह पताओ कॉलेज के रियोपनिंग कब है दो वीक के अंदर ही रियोपनिंग है ठीक है मैं आ जाओंगी मेरे घर से फोन आई तो मैनेज कर लेना ओके हुआ है थांक्स इस ओके मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं कहां जाओं और तब मुझे लगा कि जिसने मेरी मदद किया है क्यों ना मैं उसे ही फॉलो करों क्या है फॉलो कर रहे हो नहीं मैं तो पास के विलेज में जा रहा था ऐसा है ठीक है जाओ जाना था ना तुम्हें जाओ क्या यार वो जो तुम कर रहे हो ना उसे फॉलो कहते हैं क्या बात है देखिया आप मेरी प्रॉब्लम समझ नहीं पाएंगी मेरा कार्ट भी काम नहीं कर रहा है सुम्सना कर Gauppi Krishna, युछा में और मेरे पापा युएस से आए है। मैं उन्हिने समझ ने पाया और मैं अगल अगिवी होटेल से निकल आया। अब मैं कहां जाओं किससे मिलों कुछ takich में नहीं है। अब वो मेरे साथ नहीं है तो उनकी वैल्यू समझ में आ Brillaha कौन है आपके पापा उनका नाम गोपी कृष्णा है यूस पर बिजनेस गोपी कृष्णा गोपी कृष्णा वेट जस्त अमिनट आप शोगी हिस फेक तो तुम ही वह लड़के हो मतलब कि तुम उन्हें जानती हो क्या क्यों नहीं चलो चलो बेचार बज़ोर्ग इंसान है तो सोचा कंपनी दे दूं पर वो हर बार आपकी ही बात कर रहे थे मैं तो एकदम बोर हो गई इसलिए मैं उनको छोड़कर चली आई लास्ट टाइम इसी जगा मिली थी मैं उनसे मुझे जीतने की बड़ी चाहत थी हारना पसंद नहीं था और मैं बस जीतता चला गया लेकिन मैं जिन्दगी में पहली बार आ रहा हूँ मैंने जिन्दगी में जो खोया है मैं उसको वापस पाना चाहता था अब मेरी जिन्दगी का मकसद वही था इसलिए मैं चाहता था कि जिन्दगी के आकरी सफर में कार्तिक मेरा हमसफर बने मैं जहां हारा था, वहीं उसे खड़ा करके उसको जीतते देखना चाहता था चलते हुए कभी पीछे पलट कर नहीं देखा कि कहीं गिरने जाओं इसलिए जीतने के लिए आगे बढ़ता चला गया गया तुम्हें अपनी तरह देखना चाहता था इसलिए मेरे स्वार्थ ने मुझे ऐसा बना दिया तुम मेरे हाथ से निकल जाओगे इसलिए नहीं तुम्हारी जिन्दगी बनाना चाहता था और इस सिल्सिले में मेरे हाथ से बहुत कुछ फिसल गया जिन्देगी में पलट कर देखने का मौका हर किसी को नहीं मिलता है लेकिन मुझे मिला मुझे अपनी गलती को सुधारने के लिए मौका मिला और उस गलती को सुधारने के लिए मैंने तुम्हें अपना हमसफर चुना है शादी के बाद मैंने तुम्हें कभी प्यार नहीं दिया, लेकिन इस आखरी वक्त में मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ, इस बात का तुम्हें एहसास दिलाना चाहता हूँ गौतमी की भगवान के प्रती कितनी भक्ती थी, ये तो आप जानते ही अची तरह से, जरूर उसकी आत्मा कहीं आसपासी होगी, I am sure जिन्दा थी तो उसके प्रती अपने प्यार का कभी इजार नहीं कर पाया मैं, सुबह उठने के बाद हम एक दूसरे को देख के मुस्कुराते थे, लेकिन उस मुस्कुराहट के पीछे सच्चाई नहीं थी, सच्चाई तो हमारे भजपन में थी, और आज मैं वही खुशी देखना चाहता हूँ, तुम्हारे चेहरे पे, कलीम पाशा मेरा दोस्त, आज मैं जो कुछ भी हूँ, मेरा जी के ग्रूप सब उसकी वज़ा से ही है, उसकी सहायता से ही मैं यूए से पहुचा, पर वहाँ जाने के बाद मैं उससे कभी नहीं मिला, उसके लिए मुझे इह भी ना, का रे गोफी, कैसा है, चालू हो गए, दिखा क्या है, निकाल, का कर रहा है, हमी सब छोड़ दिया है, उसको दे, जानता है क्यों छोड़े हैं, गोफी, मोटा हो रहूना, कंट्रोल तो करना पड़ेगा ना, अरे, पहले उस टुकु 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 ताक रहा उसको पिला, फिर हमको देना, नहीं तो पेट में दर्ध होगा, अच्छा, रूप, हम सोड़ा मिलाते हैं, तो उसका नजर कड़ जाएगा, अब सूट करेगा, एक के पैकेट लाया है क्या, चियर से गोफी, क्या आजीब आदमी है, ये गोफी कौन है, इसका उससे क्या ल देख रहा है ना, क्यों रे, तुमको इतने दिन के बाद हमारा याद आया है, इतने दिनों का अपना दोस्ता ना, तुम ऐसे भूला के चले गए थे, बचपन में जब संकरवा तुमको कलुआ बोला था, तो हम उसका कपार फोड दिये थे, तुमरी वज़े से पढ़ाई आई पीस की नौकरी शुट गई, तुम फॉरण चले गए, इस जंगल राज में हमरा जिनकी खराब हो गया, आईसा नौकरी से तो मौते बहतर होता है, बाप रहे, ए नर्सिंग, समझा रहे इसको, उसको क्या पता सर, तुमको पता है टकले, तो निधर आओ, ने ने ठीक ह तुमको दिख रहा है ना, वहमरा दोस्त है उसको जो बोलेंगे, हम बोलेंगे, उसको मारेंगे, काटेंगे, चाहे गाली देंगे, हम करेंगे, तुम्हारा कोई हक नहीं है, चलो, भाइगे हां ते, जोन फॉरी, अभी जो भी खर्चा होगा, वह मैं दे दूँगी, तुम उसकी बातों में एक मैजिक था, मुझे लड़कियों से मिलना, उनसे बाते करना, बिल्कुल भी पसंद नहीं था, अब मुझे जरा भी टेंशन नहीं हो रही थी, मैं उसकी बातों को इंजॉय करने लगा था, एक नई जोरी शुरू हो गई थी, लेट सी, क्या होता है, क्य अराम से, चलो, उठाई, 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 गबराने की कोई जरूत नहीं है, अब ये ठीक है, अपनी सिंदिगी में पहली बार, एक अंजान इंसान के लिए मैं परिशान हो रहा था, सुनो, शाद कोई आ रहा है, काका दरसला, बात है किस गाउं में हम नए है, क्या यहां पर कोई होटेल वगरा है, जहां पर हम रात गुजार सकें, बड़ी महरबानी होगी, आपकी, बेटा, गाउं में होटेल नहीं होते, अगर तुम्हें कोई तक्रीफ नहीं हो, तो मेरे मालक्षमे, ओ मालक्षमे, इन्हें जरा अंदर बिठाओ, मैं अभी आता हूँ, हाँ एक बात बताओ, मेरे पिता जी मुझे यहां पर लेकर आया, उसके बाद वो गयाब हो गया, और तब से मैं उन्हें ढूंड रहा हूँ, तुम्हारी कहानी क्या है? 15 दिनों के लिए कॉलेज से सस्पेंट कर रही हूँ, थांक यू, हास्टेल से भी, थांक यू वैरी इसे ब्लीज यहां से जाने के लिए कलो अंजली, चलो यहां तुक करना के चाहती है बस मैं किसी का गळा दबा कर शाहती हूँ भस ये नहीं कर पारी मैं तुक करना क्या अब तो मैं बस लाइफ को और नीचर को इंजॉय करना चाहती हूँ रोड ट्रिप रख ले वाइशुड वाइशुड गूम रही हूँ मैं बोर हो गई थी लाइफ से इस फेस्बुक से इस वाटसाप से यूमन लाइफ से अधिशनालिजी नहीं हो गई थी एक काम करते हैं उसे फॉलो करते हैं अब चौर पकड़ा किया तो इसका क्या चुरा तुमने कैश सब हंड्रेट की हैं यह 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 लो सर इनके पास से प्लेट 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 यह लेज़ें चौर कलिका आप आईये सर आपका क्या है यह सारा सोना मेरा है भाई ओ गॉड यह लेज़ें समल्गें यह रखिए यह अंगुठी भी मेरी है भाई एक थपड़ खीचकी दूंगा ना चोरी करता है शर्म नह है ना यह चोटी सी अंगुठी छोड़ दीजे ना चोटी चोटी निकल लो तेरी दुकान पता है मुझे जा चलता हूं सर चलता हूं दिन रात महनत करके कितनी तकलीफ उठाके दिवार चड़के कुटों से बचके मैंने कितनी महनत से चोड़ी की अपनी जान पे खेला मैं और तुने सबको बटवा दिया मेरे पेट पे लात मारी है तुने कभी सुखी नहीं रहेगा सांड कितरा पस क्यों आया ओ सूट बूट और यह ब्रैंडेड टीशेट पहनने से कुछ नहीं होता है पस देखो इसमें पांच रुपए भी नहीं है देखो दूने इसकी चोड़ी कब की इस कारड़ वाटका मैं क्या करूंगा रख लो इसे पताने किसका मूह देखके चोड़ी करने देखला था हम चलते हैं कागा ठीक है बेटा यह लीजिए रात में आपने जो साइकल गिर्वी रखी थी आपके रिष्टदार के वज़े से मेरा सोना वापस मिल गया मेरी हिज़त बच गई इसलिए आपकी साइकल आपको वापस दे रहा हूं राम राम जिंदगी भर आप कैसा हम नहीं भोलोगा शुक्रिया को कोई रिष्टा नहीं था हमारा फिर भी रात का खाना खिलाने के लिए उन्होंने अपनी साइकल गिर्वी रख दी आपने सराब छोड़ दिया था ना अरे जाने मन हम तो सराब छोड़ दिये हैं यह हमरा खाती थोड़े ना है तो फिर इकिस के लिए लाए हैं अरे यह तो हम गोपी के खाती आप अरुप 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 दिखने रहा है कि अरे अशोग मिया अशोग मिया अरे घर में हो कि नहीं भाई नहीं आ रहाओ जरा रुको तो और जल्दी बाहर आउ भाई क्या मियाँ खैरियत है ना तो ठीक हूं तुम कैसे अलहमदुलिल्ला भाई सब उपर वाला के दया है अच्छा अशोक मियाँ वो गोपी कुछ पैसा मन्यादर किया है क्या उसके जाने के बाद कोई ख़बर नहीं है उसके अरे अब क्या बताएं मियाँ हम अपने अबबा जा तो हम उसका टुकडा टुकडा कर देंगे हम रहा जिन्दगी बर्बाद कर दिया अब बाजान को का बोले बताएं दोस्त के नापके कलंक पैसा लेकर भाग या में अब कर आदा हो जाओ कि अधर सालों के बाद तुमको हम रहा यानाया है तो तुम भी तो हो ना मैं बिल्कुल ठीक हूं मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई थी इसलिए मैं सौरी बोलने के लिए उसाफ छोड़ो तुमको देखे कलेजा गंगद हो गया सारा देखो कौन गोपी हमारा भाई देखो कितने सालों के बाद हमारे घर आया है तुम खड़ा-खड़ा का करी ह जाके कुछ मटन मटन बनाओ जल्दी जाओ ना वाइठो यह मेरे दोस्त है हम कलीब पाशा ऐसा ही तुम्हारा तो सब बाले सफेद हो गया तेरी तरह कलर नहीं करता हूं ना यह क्या रहे खूशी में नीटे पीगा है बहुत खूश है ना एक्स्क्यूज मी कलीम पाशा जी का घर यह है क्या यह है अभी वह प्ली स्टेशन गये है अच्छा क्या उनसे मिलने यहां पर कोई गोपी कृष्णा जी नाम के आदमी आए थे वो तो कला कर चले गये आप कॉन दरसल मैं उनका बेटा हूं अब क्या करें तो ठीक है हम चल तुम्हारा नाम क्या है नाम पूछ रहे हो अहां जरा पलट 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 ना ओके जब तक मैं ना बोलू पीछ रहे हूं अहां जब तक मैं ना बोलू अबचछे मत देखना तुम्हारा लग चेक कर रही हूं ठीक है ओए देखो पहच अलग नेक्स टाइम कि अफिए मिस्टर क्या है जो क्या हूं क्या कर रहे हूं मनी रितम की कि अधर पार है रहे हो हम एक दूसरे को चांदते हैं तुम मेरी फ्रेंड सो तभी हम साथ में बैठ यह जो क्या जो आप क्या बूला तुमने में तुवारी फ्रेंड हूँ और नाम बताओ भज़े नाम बताओ सुरो चाराइगी क्या कर रहा हुआ तुम्द्ध्र करेंड यह तुम्द्ध्ध्ध टुछी देखेंगे आप देखेंगें ने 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 टुम्द्ध्र बदाओ कि लोग की अजीब है शुद को बता नहीं क्या समझते है ऐसे behave कर रहे दी जैसे वो मजे चांधी नहीं उसके साथ पिताय पल मुझे बार बार याद आ रहे और मुझे बलकुल समझ में नहीं आ रहा था कि उसने मेरे जार में ऐसा üç VO झाल प्रवल पुज सकती है कि उस रात मेरे साथ पता नहीं क्या हो गया था मैं रात भर सो ही नहीं पाया बस उसका चेहरा ही मेरी आखों के सामने खुमता रहा है कि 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 है सॉरी पता है मैंने लाइफ में आज तक किसी को भी सॉरी नहीं बोला तुम्हारा जैकपॉट लग गया सुरों दूसरों की फेलिंग्स तुम्हें समझती हो ना अच्छा बाब्रे फीलिंग्स भी है क्या फीलिंग्स है हां बोलो इतना गुज्जा क्यों कर रहे हो एक खुबसूरत लड़की तुम्हें समझा रही है तो समझना चाहिए अचीब दासिता है ये कहां शरू कहां खतम ये मन्जिले है कौन इसे ला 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 क्या बात है अभी ता गुसा खत नहीं हुआ साइबर काफे हाँ एक्सक्यूज में येस कर आई हाँ शिस्टम प्लीज पहले वाले में चले जाओ थैंक्यू ये वाँ ये निल वाँ मैं वाँ अपनिंग थैंक गड़ इतने दिनो बाद कम सकम बात की इतने बड़ी रश्प्वाँ प्रूंज पर्श्बिल्टी एंडल कर भुट जिए के अगए टरेंगा ये अग्स्पैट किया था ये अगए झाल झाल बस छोटी सी प्रोब्लम है इतना टेंशन लेने की जुरूरत नहीं है सही टाइम पर डिसेशन ले लेता तो यह नहीं होता ठीक है पहले पापा को डोणता हूं सारे प्रोब्लम अपने आप ठीक हो जाएंगे अब यह कहां चली गई मेरे पास ही तो खड़ी थी झाल झाल एक्स्क्यूज मी बॉस आप कहां तक जा रहें सिटी होस्पिटल क्या आप मुझे सिटी तक ड्रॉप कर देंगे प्लीज हाँ पहले गाड़ी स्टार्ट करवा दो आजाओ बेट जाओ थैंक्स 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 बॉस थैंक्स अगाई तो तो जो पिले नगी। अब दाद अब ठीक्टो है ना देट इतने दिनों तक आपने अपनी बीमारी के बारे में क्यों नहीं बता है बता देता तो क्या गरता है लेट्स को बैक वहां बड़े-बड़े आप प्रसे ठीक हो जाएंगे नहीं हो एट रुखेया यहां से यहां से मेरी बहुत सारी यादे जुड़िव ही है देने जो गलतियां की च Cathy को अब 뉴스 को सुठार और जिम्धारिया समय कम है करना वहत कुछ यह कारतिन को आज मुझे पहली बार ऐसा लग रहा है कि माम होती तो अच्छा होता है कि हाव कम आज सडनली तुम्हें अपनी मा की यहाद आगे क्या बात है कुछ भी तो नहीं सोजाए आपको आराम की जरुरत है तच में सोजाओं अरे आप सोजाए सोजाए कल तुब उस लड़की का नाम बता देना मुझे आम स्लेपिंग गुद नाइट हम लोग हमेशा सपन थे अधाला बागते हैं लेकिन कभी-कभी सपने हमारे पीछे आते हैं उस लड़की के बारे में मैं जितना भी बताऊँ इतना कम है I miss her dad really I miss her लड़की का नाम नहीं बताया अवे तक तुमने वो तो अपना नाम बताय भी नहीं चली गई कुछ लोग ऐसे ही होते हैं यह लोग दरवाजा कíb निया जिन्दगी में चल आते हैं ले Corey जोग चले जैने उससे पहले हमें ये दरवाजा बंद कर लेन चाहते हैं नहीं तो यह लोग हमारी औख हो से ओझअ हमारे दिल में यहां है कांटे की तरह चुकते रहते हमिशा है इसलिए बोल रहा हूं तुमसे लेकर आउ उस लड़की को नो रैड इस सिचुएशन में आपको छोड़कर कहीं नहीं जाओगा मेरे जाने के बाद डाड मेरे जाने के बाद चल जाओ एए चल जाओ डाड आपको पहचाना नहीं पहले तो कभी नहीं देखा अचली मैं ओ मेम साब की शादी के लिए हैं फ्रेंड है उनके जाए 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 अंदर जाए सभी लोग गंदे रहें शादी जलेड़न के लिए जलेड़न के शादी के लिएर सर्म चलिए हमाने के लग जगे लेलां प 새 कॉंग्राइट्स यह बताने के लिए आये हो मैं यहां तुम्हारे लिए आया हूं इतने दिरों के बाद तुम्हारा नाम और तुम कहां पर रहती हो मुझे कुछ पता नहीं था बहुत मुश्कल से यहां तक पहुचा लेकिन लेट हो गया अभी क्या करना चाहते हो जाले आ चाहते हो यह हम से इतना इनाम दियहे हैं घर ले इसके लिए राजी नहीं हों तो इसमें क्या है परशे करवा दो सबकू राजी कर लोगा इस वीद में डी शादी है घर पे लेकी चलती हूं सब को राजी कर लो फिर देखते हूं चलो आओ यह हमारा व्रिंदावन कैसा है एक्चिली यूनों सॉर आफ एक्स्ट्रा कुछ मत बोलो बहुत अच्छा है बोलो ठीक है बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है भेवकूफ कहीं के वह वहाँ ममी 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 अब यह लड़का कौन है फोटोग्रफर पर अल्रड़ी किसी को बुला लिया है न नहीं आएगा न क्या अरे हांटी वह आनी पाया उसने मुझे फोन करके बदाये कि वह नहीं आप आएगा फिर मैंने सारा काम चोड़के लाइट बुकिया और यहां पर आगया पर हमारे काऊ में तो एपोर्ट ही नहीं है हां फिर मैंने एपोर्ट इसे का आप बूग किया और आधे क्वार इंग आधे तो इसे कहीं से उठाकर लाई आ है इसको द आधा कर लगता नहीं सच में उठाकर नहीं लाई है अपने साथ लाई है डादी कि यह TV सीरिल का पियार मुझसे नहीं देखा जाता था अब इस लड़के को मैंने यह था की देखा है जाने दो है आड दो सर नास्ट मेट यह कार्थे मेरी डारी मेरे बेस्त फ्रेंट इसे पानि मां आप यह सब दीज़ो जलो सिर्डी चलो अभी नहीं शादी में शादी में मौसी कार्टे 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 मौसी है कम आन कम आन कम आन चलो मुझे भी आपसे मिलने कामन कर रहा है पर घर वालों को पता चलिया तो थोड़ा मुश्किल है पर हम मिल सकते अगर असर सुरो मैं बाद में बात करती हूँ अपागल है चोर में बात कर रही है सुनो ना हेलो यह आई हाई हाँ कारी लेटर है अथा जैतान कंगी इन फोन दे और चलो ना डरो मत चलो मेरे साथ चलो दीडी चलो ना डरो मत चलो मेरे साथ सब कुछ मैं बार में बताती हूँ पहरे चलो जब तक मैं ना बूलो आखे मत खोलना ठीक है हाँ अब आखी खोलो हालो हालो हाँ हाँ किसे हुए मैं बिल्कुल अच्छा हूँ तुम्हारी आवास से लग रहा है तुम भी बहुत अच्छे हो तुम्हें जाहां पहुशना था वहां तो पहुच गयो ना एक बाद बता हूं यह ब्लेस यह लोग इनकी बाद है सब कुछ यहां पर कुछ पर नहीं लग रहा है I feel like it's so familiar इसे ही तो relationship कहते हैं तुम जिस काम से गए हो तुम उसे पूरा करो गए मुझे पता है जादा टाइम वेस्ट मत करना मेरे पास जादा टाइम नहीं है तो के अल द बैस्ट पेक्ट है कर दो कर दो जी मालिक यह आसमान इतना लाल क्यों है लगता है किसी ने खूण से लाल कर दिया और सूरज हमारी तरफ देख रहा है यह लाल और पेले रंग में कितना डिफरेंस है बिल्कुल वैसा जैसे किसी अच्छे और बुरे इंसान में होता है तुजल्दी पैक तैयार कर ठीक है माल कियो। पादा पेक कियो बनाए थान्जा मैने तो नॉर्मल बंद बनाया है माली मुझे बवकुफ समझ रखा तुने नॉर्मल बनाया थान्जाया नौ Dal यार ये तो गजब है दिन बर दिन जमान होती जारी है इससे बात करनी पड़ेगी तुम मुझे जानता नहीं है ठीक है फिर लगे रहे हैं अरे सुनो क्या हुआ गर्मा-गर्म काफी मिलेगी तेरी टाइमिंग बहुत गंदी अरे यहां पर सब अपने अपने कामें लगे में एंजॉय कर रहे हैं है जरा सबको देख तो सब लोग अपनी वाइफाई के साथ सेट हो गए है और हमारे पास एक भी सेट अप नहीं है मुझे फॉरन एक सेल्फी लेके फेस्बुक पर डालनी है मेरे फैंस वेट कर रहे होंगे जरा पूछ तो वाइफाई है क्या कहीं दि यूज़ बला रहा हूँः हाँ वाइपाई है राप जरुरुत है क्या है जरूरत है जबिंग जब घ直接 माझत आए है तो मिंगा कल बुरा मत मानना जङका क्या मतारा है मुझा बता नहीं को पासवड मताय हि अभी लेगव ऑ tort है बेटा बुरा मत मानने कुछ जरुत होगी तो बुलाऊंगा अभी तुझा मारने के लिए क्या चुम्मा लेने के लिए चल रहे कनेक्ट करना जी मालेच कि अगरी है कि अगरी है कि अ अ, अ, न, ज, न, न, भोड़ चा जेड़ा कि अ, होगी ज, भोड़ा ज, पित्य, भोड़ा औरो, ज, बुबा़ा झाम घ करना ज, बुम्मा अगरा कि अ, य, बुमादा एंटी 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 ॔가? दो यह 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 कर look at a यां माय यहाओ यह कर दो यह यह कर आफूजे के हैं, nú यह कर दो बादे यह वाय कर दो सकी है आ पह है यह यह व क्टलिया अहां? कर दो कर दो कर दो जो पास में खड़ी है कभी उसके बारे में भी सोचो यह खुश्यां सब तुम्हारी वज़े से हैं अब चाहे मेरे घरवाले माने या फिर ना माने हमारी शादी जरूर होगी बिल्कुल नहीं मैं तो मना कर ही शादी करूगा इतनी अच्छी फैमिली है मुझे तो बस इनका दिल जीतना है दिल तोड़ना नहीं है तो बदादी जीतना है है तो जब अ तैड़ी मैं सोच रहा था हमारी ऐसी फैमिली क्यों मैंने यह ड़ाइड कि मैंने हर बात अपने बेटे को बता ही ले कि ना सब्सक्राइब मिरी वी इक वैसे लोगे उसे बता पाए चाहिए क्यों मेरी भी एक फैमिली है उस बारे में कि जिस फैमिले को मैंने खुद अपने आप से दूर किया है trainee के बारे में उसे नहीं बता सका कि चाहता हूँ कि यह फैमिली बस इसकी हो जाए उसका फ्यूचर खुशी से गुजरे फिर मैं आराम से आखें बंद कर सकूंगा हाँ हाँ जरा रुको तो हाँ तुम्हारे पिताजी ठीक है ना मेरे पिताजी तुम्हारे पिताजी उनको मरे वे तसली द्रह रहा पागल कहीं का हाँ आजकल तो किसी इसली भी नहीं देनी चाहिए अरे कहा घांगया आजकल तो मेरा कोई भी आईडिया काम नहीं कर रहा है चल एक पैक दे सल्दी माले आपके दिमाग में क्या चलंगा अरे तुफेले पैक पिला इसकी बादी तो दिमाग च लगता है तुम बहुत बड़े फोटोग्राफर हो एक सेल्फी खीचोगे सेल्फी खीच नहीं जाती ली जाती है अरे तु कहां जा रही है मुझे बहुत सारा काम है सामने साटो तो काम जल्दी खतम करके आ जाना मैं यहीं मिलूगा इसका गुसा तो बड़ा तेजा लेकिन ह है सच में कमाल की कमाल की ने कटार की मालिक मौका मत छोड़ो लाइन में लगा लो बहुत मूड में हुआ अब तु मुझे बताएगा के लाइन में कैसे लगाना चाल कहां हो सकती है यहां पर कहां रखी थी यहीं रखी थी मिली क्या अब कहां हो सकती है पता नहीं कहा है यहीं कई क्या है इतने सारे लेटर्स क्या है यहीं सब देखते हैं इसमें भाईया कैसे हो आप हां भाईया कौन यह किसके बारे में है इतने सारे लेटर्स हैं पोस्ट भी नहीं किया अड्रेस भी नहीं है काफी इतने सारे भाईये नही ह unleई वैड़ में लेड सारे नहीं किर उत कियाए नहीं किया व转 रहीं कि जतने सारे लेडर्स किया ऐसारे र्बुर्स्वें कि व sulph Dri 두rows झारे बुर्स्साले जये ल這種 piùआरे गा मैं य हाई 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 तुम यहां क्या कर्दों मैं फोटो फोटो निकल रहाद है हाँ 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 हाई हाई... इस बुझा हु? अच्छा, आझा, तुमने यह किस किया था, और आज यहां पर कोई असपास है किस कर सकती है क्या तुम मेरे होटों पर किस कर सकती है? जाओ अंचा, प्लीज यार., जाओ अस बात खंपर मुझे नाइम नहीं आए आंजु, प्लीज, प्लीस, प्लीस, प्लीस बुन पर एकस, तौ्छ अरी, कोई देख लीगा यहां सप simply है भी नहीं आंजु, प्लीस यार, प्लीस, प्लीस, एकक्स ठीक है, हउत शयतान कहीं गी जा तो मन अनदर जाओ, मैंने कहा अंदर जाओ, क्या चल रहा ह構तों इस घर में, घर में बच्चे हैं बूड़े हैं तुझे ज़रहा भी शर्म नहीं आती, क्या, चल क्या रहा में इस घर में बता, आंजली, तू मनदर जा, मा पर यह रूख जो दीपु जरा लड़के को रूखना तो अभी रूखती हूँ अच्छा सुनो तुम्हारी शादी हो गई क्या अच्छा टुकुर टुकुर क्या देख रहा है सब्जी मंगवाना अच्छा सब्जी दर्लकरो अच्छा सब्जी मिलेगी देखिये आराम से खाईएगा कहीं गले में न फज्जी आए बतना चाहिए था ना मैं खा रहा था तो इसे अब तुई ही ले आज़ी क्या इसके सर पर डाल दे मुसीवर तल जाएगी अरे पाप्र मम्मी और मौसी ने नानी से बात की है दीदी की शादी होने तक रुके हैं उसके बाद वो लो पापा से बात करेंगे हुआ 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 है सच में हुआ है थांक्स बोलने के लिए आये हो है ऐसा ही कुछ समझ लीजिए मगर मगर दादी माँ आप मुझे इतना अच्छा समझती है ना मेरी कोई जान पैचान है ना कोई रिष्टा है आपसे फिर भी इतनी इज़त देरी है मुझे और इस तरह से आप पच्छी साल तक यूँ ही सॉरी दादी मा मैंने आपको शायद कुछ ज्याधा ही हर्ट कर दिया होगा हर औरत की जिंदगी में तीन पुरुशाते है बेटा सबसे पहले अपने पिता फिर दूसरे पती और तीसरा कोग से जनम दिया हुआ बेटा मेरे पती परमेश्वर रावची वो हमारे घर के ही नहीं पुरे गाउ के लिए भगवान थे शेहर की हवा गाउ की तरफ रोख करने लगी थी शेहर के वातावरन में रहकर लोग गाउ में भी खेती बारी करने लगे थे लोग इंडरस्ट्रीज के जरीए काव को बर्बाद करना चाहते थे लेकिन मेरी पती ने इस काव को और यहां के संस्क्रिती को बचाने के लिए दिन रात सोचने लगे आप बिल्कुल सही कह रहे हैं हम सब की भलाई के लिए ये काम तो होना ही चाहिए जहां पर हम लोगों को मंदिर की निव रखनी चाहिए वहां पर वो लोग फैक्टरी बनाना चाहते हैं आप भी बतागे क्या यह उचित है और वैसे भी हमारे गाउं के लोग धेदर अपनी जमीन बेशते जा रहे हैं अब कुछ तो करना पड़ेगा ना देखो अंके बोलो हर इंसान जिंदगी में खुशी चाहता है और चाहता है कि उसके बच्चे हमेशा उसके साथ रहे है कि नहीं हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे साथ रहे और साथ में हमारा गाउं भी अच्छा रहे कोई आकर हमारा गाड़े उससे पहले हम लोगों को कुछ करना पड़ेगा नहीं है आप ठीक कह रहे हैं हाँ ऐसी स्थिती में कुछ करना पड़ेगा जिसमें सबकी भलाई हो ऐसा कोई रास्ता निकाली और आपके साथ तो आपका बेटा भी है मैं अच्छा रहूं मेरी लोग अच्छे रहे यह सोच अच्छी थी लेकिन वो सूचते थे कि लोग खुश रहे और उनकी खुशी की वजह मैं बनू उनका ऐसा सोचना था इतने अच्छे इंसान की सबसे बड़ी कमजोरी थी उनका बेटा हर वक्त वो अपने बेटी की बारे में ही सोचते थे सुन तो जो इतनी दूर आया है वो घर के अंदर भी आएगा क्यूं परिशान हो रही हो देखो कौन बोल रहा है वो ही दर्वाजे की तरफ देखते रहते हैं वो भी चुपके-चुपके वो नहीं चाहते थे कि उनका बेटा उनकी जायदात का वारिस बने बल्कि वो चाहते थे कि वो उनके सपनों को पूरा करें लेकिन का माक्षी जननी जन्म भूमिष्चा स्वर्गादपी गरी असी जिसने बचपन से सिखाया है उस परमेश्वर का बेटा है वो मगर वो अपनी मा जन्म भूमी को छोड़ करके आज जाना चाहता है कि इतने सालों तक इतना बड़ा बोज आपने खमोशी से कैसे सेहन किया दादिमा कि ऐसे क्या देख रही है आप अब तक मैं सोचते थी कि मुझे कोई नहीं चाहिए लेकिन आज पता नहीं क्यों मैंने अपने दिल की सारी बाते तुझे बता दिये बेटा क्योंकि आज से कि आप ये समझ लीजी कि मैं आपका पोता हूं हुँ कि मैंने माहना है से चक्रधारी तेरी करूं मैं है अर्चना तेरी शरण में आए है हम उटकर दकामना खुशियों के सबावन अब सर पर करते हैं वन दना हुँ हुँ कि मैं है तुझे बता देरी शर्चना घर पर कर दो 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 बावन आपका प्लाव जे जए जुझे ओशा है उन्हीं हुआ जल्दी जल्दी मोरत का समय निकला जा रहा है जल्दी करो नहीं तो अब सब्सक्राइब क्या है बाबाजी शादी हो गई है तो इसका मतलब चार सूटके सो समान दे के विदा कर दोगे क्या यह तरीका तुमारा पूछो ना रहे बीस साल से घर में पली है और सबने उसे बहुत नाजों से पाला है और परमेश्वर जी की नातिन है वो नए घर में जा रहे है तो मेरा सारा प्लान चोपट हो गया और तो टुकर टुकर घूर रहा है तो जाकर अपना काम कर मैं इधर का काम से मालता हूं कर दो हुत हो है तो है तो है तो है बहुत हैूष्यल कर द कि आह कहाईई कर दो है दो है में आटर एम बाह कि तो है कि अग्या जे माया आई वहाँ, अएड़ वा बाँ, डाँ या but बाँ अभी हुटे है वेयों कि अभी है किसी से पहली बार मिलने पर हाल चाल पूछना चाहिए ना, उन्होंने घर का दरवाजा बंद कर लिया, आप वापस जा रहे हैं, कोई ऐसे मिलता है कि अपने महमानों से, दादी मा सब को राजी करके यहां पर सब को मिलाने के ले लेकर आई थी, फिर वो सब बिना मिले घर के अंदर क्यों चले गए, आखर बात क्या है डाइड, I'm sorry dear, I'm really sorry, मेरे पाप इस तरह मेरे सामने आएंगे मैंने नहीं सोचा था, ऐसी जिन्दगी जीव मैं ऐसी सोच रखता था, हर कोई ऐसा सोचता है एक समय में, पर मैं अपने सपनों को किसी भी हालत में पूरा करना चाहता था, और इस कोशिश में, इस कोशिश में मैंने अपनी पूरी जिन्दीगी को मिटा ढाला, मेरे पिताजी ने मेरे भविश्य को देख लिया था, उन्होंने कहा था, कामाक्षी, जननी जन्म भूमिष्च स्वर्गादपी गरी असी, बच्पन से जिसने सिखाया उस परमेश्वर का बेटा है यह, फिर भी ये अपनी मा, अपनी मा जन्म भूमी को छोड़ कर जाना चाहता है, इस घर का तो इकलोता है बेटा, घर के बारे में सोच, इनके सपनों के बारे में सोच, इनके सपनों को साकार करने के लिए, यहाँ पर कोई स्वतंतरता की लड़ाई नहीं चल रही है मा, एक तरह से ये भी एक लड़ाई है, हमारी भूमी, हमारी संस्कृति को बचाना उनकी कश्मकश है बेटा, और इसमें उनका बेटा उनके साथ रहे, ये उनका स्वार्थ है इन्होंने ये सब सोच लिया और वो बिल्कुल सही है, मैं इनके साथ कड़ा रहूँगा इन्होंने एक बाइबी पूछा मान लो अगर मैं पूछ बिलेता, तो आखिर क्या कर लेता तू वो अपनी जमीन बचाना चाते है, वो सब तो ठीक है मान, लेकिन मेरे सपनों पर आप सब लोग पानी क्यों फेर रहे हैं तुम्हारे सपनों का मतलब लाखों या करोडों सिर्फ सपना, दुनिया जो आगे बढ़ रही है, उन सब में आगे खड़े रहना मेरा सपना है जो इस दुनिया में हो रहा है, वो मैं अपनी मुठी में रखना चाता हूँ उसके लिए गाओं छोड़ने की क्या ज़रूरत है? आप लोग इस गाओं में अटके हुएं क्योंकि आप लोग की सोच पुरानी है लोग पैसा कमाने के लिए आज देश शोड़ कर बहा जा रहे हैं इस दुनिया में इंसान मशीन की तरह आगे बढ़ता जा रहा है और आप मशीन में जंग लगाकर वहीं खड़े हुए हैं यह बात गलत है वहालक्षमी वहालक्षमी तुम्हारे भाईया इस गाओं को छोड़कर पूरी दुनिया को जीतने जा रहे हैं यह महाशे इनको तिलक लगाकर विदा करो आगे बढ़ो इतनी चोटी सी बात को आप पहाड की तरह बढ़ा क्यूं बना रहे पिता जी अरे गाओं के लिए जीना गाओं के लिए जान देना इस जमाने में नहीं होता है अगर मा को देखनी की इच्छा होगी तो मैं वक्त निकाल कर यहां पर आ जाओंगा अगर बहनों से बात करने का मन करेगा तो टाइम निकाल कर फोन कर लूँगा मैं और अगर मैं कुछ बन गया तो जो कुछ मुझसे बन पड़ेगा मैं इस गाओं के लिए मदद करूँग अपनों के लिए जो समय निकाले वो समय नहीं चाहिए हमें पर तू जिस रास्ते पर जा रहा है अगर तुझे कभी धोकर लगे और एसास हो कि इस घर की तरफ देखना है तो मत देखना कभी इस तरफ जानता है क्यों क्योंकि उस वक्त तेरे प्यार और तेरी मदद की जा बेटा इंसान अपने लिए जीए तो क्या जीए अपनी मात्र भूमी के लिए जीना ही जिन्दगी है केमिकल फैक्टरी हमारी गुदावरी के पानी को खराब न करे ये मेरी सोच अपनी संस्कृती को जो हम सालों से चलाते हुए आ रहे हैं वो मिट्टे में ना मिले यही मेरी कलपना रही है हमेशा से और उसी के लिए मैंने अपना संपून जीवन त्याग कर दिया है एक पढ़ा लिखा लड़का जब हमारी भावनाओं को नहीं समझता हमारे सिद्धांत को नहीं समझता अपनी मात्र भूमी को नहीं समझता तो तकलीफ होती है तवार होती है जब वो पैसा और भौतिक वाद के तरफ भागना शुरू कर देता है उसे पढ़ाया लिखाया ताकि वो अपने गाउं, अपने समाज, अपनी मात्र भूमी के काम आ सके इसलिए नहीं कि वो गाउं छोड़ कर चला चले वो सोचता है कि मैं अच्छा रहूं और मैं सोचता हूं कि सभी अच्छे रहे और वही मैं पूरी नहीं कर पा रहा हूं, मैं अपनी सुभान पूरी नहीं कर पा रहा हूं, अपने वादे मैं पूरे नहीं कर पा रहा हूं, मुझे ये बात हमेशा सालती रहेगी बहुत बड़ी गलती की है आपने डाइड आपने सोचा भी कैसे कि आप अपने अपनों को छोड़ कर खुश रह सकते हैं इस वक्त आपको मुझसे कहीं जादा उन सब की जरूरत है डाइड पहीं कि सिर्फ आपके और उन लोगों कि सोचने भर से आपके खुण का रिष्थे कभी खत नहीं हो सकते चली डाज अंदर चलते हैं झाली कि अब यह उभिष नहीं वा तो कभी नहीं हो पाएगा अधर definite नहीं नहीं मैं आपकी कुछ नहीं चुनूंगा अंतर चलिए चलिए कार्तिक बोलो कुछ बत बोलिये दादी मा आपने जो गलती नहीं की उसके लिए आपने अपने आपको सजा दे है ठीक है लेकिन मैंने जो गलती नहीं की उसकी सजा आप मुझे क्यों दे रही है तो मेरा बेटा मेरा बेटा हमेशा यहीं का कितने प्यार से बलाती थी आप मुझे और जैसे ही पता चला कि मैं उनका बेटा हूं तो सारे रिष्टे ही खत्म कर दिये ना गुवाजी आपके भई आपकी जान है हमेशा यह कहने का मन करता था अब उन्हें हमेशा यह ख़त लिखा करती थी ना कोई खुश्य हो है कोई दुख हो घर की हर एक बात लिखा करती थी आप उसमें अड्रस नहीं मिला तो आपने से पोस्ट नहीं किया है अब वही आत्मिया आपके सामने खड़ा है अब तो आप उससे बात कर सकती है छोटी बुवा आप तो तब भी और आज भी इनकी वही छोटी बहन है जो कहती थी कि मेरा भाई जो कहगा मैं वही करूंगी कोई सवाल तक नहीं करती थी कि अजू कि अजू कि अजू कि सिंदीगी क्या होती है यह मैंने तुम से मिलने के बाद ही जाना है अगर तुम मुझे नहीं मिलती ना तो मैं यहां तक पहुंच ही नहीं पाता मेरी इतनी बड़ी फैमिली है इस बारे में मुझे पता ही नहीं चलता इतना सब कुछ सिखा है तुमने मुझे तो इन सब को भी सिखाओना कि अपनों को माफ कर देने में ही बड़पन होता है यह बात इने क्यों नहीं सिखाती हाँ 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 मैं मानता हूं कि यह आपको छोड़कर चले गए थे आपको याद तक नहीं किया और उसके बाद क्या आप लोग मिलकर रह रहे हैं तब से मिलकर रहना मतलब एक घर में रहना नहीं होता एक दूसरे के दिल में रहना होता है मेरे डैट की दिल में आप लोग रहते हो यह बात में नहीं जानता है और रही बात मेरी मुझे तो आप सब के बार में पता ही नहीं था ऐसी परवरिश होई है पर अब मैं जानता हूं कि आप सब मेरी फैमिली हैं और मैं आप सब के साथ में रहना चाहता हूं लेकिन आप लोग मुझे जानी के लिए बोल रहे हैं अकेले जीना बड़ी बात नहीं है मैं हमेशा ऐसे ही जिया हूं और मेरे डैट भी ऐसे ही जीते आए इन्हें कभी भी आपकी कभी महसूस नहीं हुई लेकिन अब जब मुझे आप सब के बार में पता है तो मुझे अब थोड़ा दुख हो रहा है लेकिन क्या फर्क पड़ता है क्योंकि हमारे लिए तो हमारे रिष्टों से कहीं जादा हमारी इगो जादा इंपॉर्टेंट है कि अधिर्म में गल्ती करना नहीं बल्कि गल्ती करने वाले को माफ नकरना सबसे जाता बड़ी गल्ती अ कि ब मुल चुछ खुईक भुई का एाद लो खुई को सी का भूए ठो हुईु खुई खुईक भाल खुईक भुईक रहा हुई झार खुईक झाल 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 दैट फिर से उस फैमिली के मिंबर बन गए उन्होंने अपना आखरी समय अपने परिवार के साथ बिताया अपना स्टेटिस, अपनी दौलत, इनसे कहीं बड़ी चीज वो हमें दे कर चले गए और वो है उनकी याद जो हमेशा हमारे साथ रहेगी प्यार से आपका कार्थिक ए अंजली कार्थिक